मुख्य मंत्री मनोरलाल ने आज वीडियो कॉनफेंसिंग के जरीए परदेश के अलगलग जिलों में करोडों रुपय की परियोजनाओं का उधगाटन और सिल्यानास किया गया जिसमें 87 करोड 11 लाख रुपय की 4 परियोजनाओं के उधगाटन वे 30 करोड 29 लाख रुपय की 4 प्रयोजनाओं के सिल्यानास सामिल है वहीं रेवाडी से कॉंग्रिस विदायक चरंजी राव ने सरकार पर निशानास आते हुए का है कि रेवाडी विदान सभा में कोई बड़ा काम मुझूदा सरकार नहीं किया है जो कारिये उद्धगाटन और सिल्यानास किये गई हैं वो कि दक्षण हरियाना का छेत्र जो की पिछली सरकारों में विकास कारियों में अप्यक्षित रहा है वर्तमान सरकार में मुख्यमंतरी मनोराल ने काफी विकास कारिये कराए हैं सड के पानी बिजली शिक्षा स्वास से आधी में काफी विकास कारिये दक्षण हरियाना में कर सरकार के विकास कारियों पर तेजी से काम करें अगर किसी पर्योजनाओं को पूरा करने में देरी होती है तो उसकी कीमत बढ़ जाती है उन्होंने का कि मुख्यमंत्री द्वारा सापली कसोला नहरी पेजल आधारित जल घर का उद्गाटन किया गया है जिससे 23 गाओं वेचा डानियों के 46,493 लोगों को पेजल उपलब दोगा करेकरम में केंद्रे मंत्री राव इंदर्जी सिंग भी दिल्ली से वीडियो कंफेंसिंग के माधिन से जुड़े रही मुख्यमंत्री मनोडाल द्वारा जिन विकास परिजराओं के उद्गाटन किये गए हैं उनमें 1732 32 लाग की लागत से बने राज के महावी द्याल है पाली 512 लाग रुपए की लागत से बने लोक निर्ण विवाग विश्राम गिरे बावल 5612 लाख रुपे की लागत से बने नहरी पेजर पराधारित सांपली कसोला जलगर वे 855 लाख रुपे की लागत से बने RBS इंजिरिंग कोलेज जैनाबाद के बोईज होस्टल का उधगाटन किया गया मुक्यमंत्री मनोलाल ने जिन विकास परियोजनाओं का से लिनास किया है उनमें 289 लाख रुपे की लागत से बनने वाले राज किया कन्या वरिष्ट माध्मिक विद्याले रहवाडी के भवन चार सो एकिस लाख रुपे की लागत से बनने वाले राज के उच विध्याले जाट तीन सो एक्षट लाख रुपे की लागत से बनने वाले नागरी के अस्पताल से टोमा सेंटर के बीच फूट ओवरे ब्रीज वै उन्निस सो सत्ता वन लाक रुपे की लागत से बनने वाले सैनिक स्कूल गोड़र अटपा कोरी की सड़क वै पार्किंग का सिले नाज सामिल है ऐसे में देखना होगा कि जिन पर रियोजनाओं के अधार सिला मुख्यमंत्री ने रखी है उन पर रि पूज़त किये गई इस कारिकरम में रेवाडी विदैक चरंजी राव को निमंत्र नहीं मिला है और सरकार की स्नीती के खिलाफ रेवाडी विदैक चरंजी राव ने बयान जारी करते होए कि जंता के चुने हुए प्रतनिधी के साथ ऐसे भेदवाओं करना ठीक नहीं है औ रेवाडी के कारिकर में रेवाडी विधायक को ना बुलाकर सरकार ने जन्ता का अपमान किया है।